जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैं कई सालों से ध्यान और कुणिलीनी का सादक रहा हूँ परंतु इतना सब अनुभव होकर अब पून रूप से मैं भक्ति योग में आ चुका हूँ सत्य क्या है इसका ऐसास मा कुणिलीनी ने मुझे करवा दिया है और मुझे मेरी सही जगा पर उन्होंने भेज भी दिया है पर इस मारग में जो अनुभव होते हैं उसकी कुछ जलक मैं इस चैनल पर आपको बताते आ रहा हूँ और आज की वीडियो के माध्यम से मैं आपको दस्वे द्वार के बारे में बताने जा रहा हूँ आप सभी लोग इस चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए तो ध्यान के अंदर बहुत सारे गूड रहस्ये होते हैं बहुत सारे सत्य जानकारी मिलती हैं कुछ ऐसी बाते जानने को मिलती हैं जो इनसानों को समानी जीवन में पता नहीं होती आज ऐसा ही एक रहस्ये में विशे है जो हम महसूस तो करते हैं लेकिन हमें पता नहीं है कि इसका इंपोर्टन्स क्या है आज का विशे है हमारा शरीर, ध्यान और दस्वा द्वार हमारे शरीर के अंदर योगशास्त्र के हिसाब से दस्वा द्वार मौजूद है दस्वा द्वार ऐसे है जहां से बाहर जाया जा सकता है तो ऐसे दस्वा द्वार कौन से है जिसमे से बाहर जा सकता है हमारे शरीर के अंदर योगशास्त्र के हिसाब से दस्वा द्वार मौजूद है दस्वा द्वार ऐसा है जहां से बाहर जाया जा सकता है तो ये दस द्वार कौन से हैं जिसमें से बाहर जाया जा सकता है सबसे पहले तो दो आखें हैं जो बाहर की तरफ खुलती है फिर दो नाख हो गई उसके जो द्वार हैं ठीक है जो बाहर की और खुलते है मुँ जो बाहर की और खुलता है कान जो बाहर की और खुलते हैं ये हो गए साथ और दूसरे जो दो दौर हैं वो मल दौर हैं ठीक है मल और मूतर दौर वहां से भी बाहर जाया जा सकता है तो कुल मिलाकर नो दौर शरीर में मुझूद हैं जो हमारी प्रत्यक्ष आँखों से डिखते हैं पर योग शास्त्र में दस दौर की बात कही गई है तो ये दशम दौर कौन सा है दशम दौर जब बच्चा जन लेता है तो उसके सिर के अंदर तालू भाग के अंदर एक खाली पन होता है तालू समझते हो न अब ठीक खोपड़ी के उपर वाला हिस्सा यहाँ पर एक खोकलापन होता है यह एकदम सौफ्ट पार्ट होता है और अगर उसको महाँ पर आप हाथ रखो तो उस पर आपको धड़कन महसूस होगी धड़क धड़क जैसी आवाज आती है तो वो दस्वा दौर होता है जो एक साल तक खोला रहता है बच्चे के सिर्फे फिर उसके बाद वो धीरे-धीरे बंद होने लगता है तो यह जो दस्वा दौर है वही सर्वस्टेश्ट दौर है हमारा शरीर जब गर्व में बनता है तो शरीर के साथ तीन चीज़े होती है जब सरीर के अंदर आत्मा प्रवेश करती है तो उसके साथ में कुणलीनी शक्ती भी प्रवेश करती है और पिछले जनम के करम भी उसके साथ ही प्रवेश करते हैं आपने सुना होगा कि बच्चा जब बहुत छोटा होता है और जब तक वो कुछ अन या नमक का कुछ चक्ता नहीं है तब तक वो अपने पिछले कर्मों को देख पाता है उनको ही वो नजर में और सोच में रख पाता है और उनी के अनुसार प्रतिक्रियाएं करता है दिरे दिरे जब वो अन खाने लगता है तो उसके पिछले जन पिछली यादे जो हैं वो खतम होने लगती है तो आत्मा और कुणिनी शक्ती और कर्म का ये जो लेखा जोखा है तीनों शरीर के अंदर यहाँ पे तालू भाग से मतलब जहाँ पे बच्चे का सोफट पार्ट होता है महीं से पूरे शरीर के अंदर प्रवेश करते हैं लाश्ट में जाके पहले चक्र जहाँ पे मल द्वार हमारा मूत्र द्वार होता है ना हमारा मूला धार यानिकी उस वाली जगा पे वहीं जाके पूरी उर्जा स्थिर हो जाती है सारे कर्म, सारी उर्जाएं, सब कुछ महाँ पे स्थिर हो जाते है और आत्मा क्या करती है, वो हमारे हिर्दे में स्थित होके पूरे शरीर को हिर्दे के साथ मिला कर चलाती है तो ये जो ये कर्म है, ये जो हमारे पिछले जनम के कर्म है जो कुनलीनी शक्ती है, जो उर्जा है, वो सब हमारे सहस्त्र चक्र में से प्रवेश करती है, और लाश्ट में सबसे नीचे का जो चक्र है, मुलाधार चक्र, जो मल द्वार और मूत्र द्वार से जुड़ा हुआ है, वहाँ पर उर्जा स्थित हो जाती है, अब इनसान के अ उपर उठती हुई महसूस होती है। होती है वो योग शुद होता है वो कर्म शुद होता है ठीक तो इंसान को अपने ही अंदर ऐसे समय में कुछ उर्जा उपर उठती हुई महसूस होती है जब वो निस्वार्थ बाव से इस चीज़ को करता है इसको कुणलीनी शक्ति कहते हैं तो मूलाधार चक्र उसके अंदर ये शक्तियां सोई हुई हैं सतत द्यान के कारण बंतरोचार के कारण या किसी सच्चे सद्गुरू की तपस्या वाले सच्चे सद्गुरू का सपर्ष मात्र से ये कुणलीनी शक्ति जागरित हो जाती है कई बार लोग पिछले जनम में बहुत तपस्या साधना करते हैं त पर क्या हो अगर कुनलीनी शक्ती जागरित होने से पहले ही वेक्ति की मृत्ति हो जाए अगर ऐसा होता है अगर वेक्ति कुनलीनी शक्ती जागरित करने से पहले उसकी मृत्ति हो जाती है तो शरीर के अंदर जो नो द्वार हैं वहीं से आत्मा निकलती है अगर मूत्र द्व अगर आत्मा निकलती है, तो भी यही होगा। इसी तरह से नाक से आत्मा निकले तो भी अलग शरीर धारन करना पड़ता है। जिसे हम ब्रह्मरंद्र कहते हैं, यह जो जन्म के समय खुला हुआ था, जहांपर आत्मा प्रवेश हुई थी, उसी जगह से अगर ब्रह्मरंद्र से आत्मा का निकलना होता है, तो वो सर्वस्रेश्ट इस्थिती होती है, सर्वस्रेश्ट गती होती है। वो इनसान पुनर ज प्रमात्मा का रास्ता अपने आप प्रमात्मा का रास्ता अपने आप ढूंड लेता है। सीधी बात ये है कि जो जहां से आया है वहीं से अगर वापिस खुद को पहुचा दिया जाए तो ही मुक्ति की स्थिती है। लेकिन जहां से हम आये हैं ब्रह्मरंद से लेकिन निकलते नाक से हैं या आक से हैं या मलमूत्र के द्वार से हैं तो हमें उस प्रकार का शरीर धारन करना पड़ता है। और हम इस जीवन और मित्यू के चक्कर में इस माया जाल में फसे के फसे रह जाते हैं। सबसे पहले तो एक मेंटालिटी आपको ये रखनी है कि आप शुद और पवित्रात्मा हो। आज सही अपने जितने भी गलत कार्याप करते हो, गलत संगती में जो हो, उसको छोड़ देना है। अपने आपको शुद और पवित्रात्मा समझना होगा और इस ब्रह्मरंत तक पहुचने का कार्य शुरू करना होगा। ये जो शरीर में 72,000 नाड़ी हैं, उसके अंदर उर्जा उपर नीचे उपर नीचे बटकती रहती है। आखरी समय पर उर्जा जिस चक्र या कहलो जिस द्वार पर स्थित होती है, आत्मा वहीं से निकल जाती है। इसलिए उर्जा को सही मार्ग दिखाना बहुत जिरूरी है। हमें ये प्रैक्टिस करनी है कि आखरी समय में हमारी उर्जा उपर के द्वार पर टिकी रहे। अगर उसको रास्ता मिल जाता है उर्जा को, जहां इब्रहम रंद्र है, तो ये उर्जा सारे चक्रों के उपर स्थित होके, एकाएक चक्र का शुद्धिकरन करके, शुशुमना नाड़ी से धीरे धीरे खुद को उपर की ओर उठाते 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 आग्या चक्र तक आ ज्यादा से ज्यादा ब्रहम रंद्र तक आ जाता है, आ सकता है, लेकिन जो सात्वा चक्र है, जो परमात्मा का है, वो हवा में बना हुआ है, ठीक है, अब क्या होता है, कि हम हवा में कुछ भी कर नहीं सकते हैं, हम ज्यादा से ज्यादा आग्या चक्र और उससे भी ब्रहमरंद से परमात्मा चक्र जो हमारा ये हवा में है ये दोनों में मतलब आप लगा लो बारा उंगलियों का डिश्टेंस है ब्रहमरंद से आपका ये सहस्तरा चक्र तक तो ये जो रास्ता है ये बारा उंगलियों तक पहुचने के लिए वो परमात्मा की कृपा चाहिए उनकी कृपा के बिनाव महां तक नहीं पोच सकते उसके लिए या तो आपको एक मंतर के उपर एक देवता के उपर एक प्रक्रिया के उपर सतत स्थिर रहना होगा एक ही पर्टी के रहना होगा अगर हम सतत एक कृपा एक प्रक्रिया, एक देवता एक ध्यान एक चीज पर स्थिर रहें और सतत ध्यान रख पाएं तो एक ना एक दिन परमात्मा की किरपा होती है सात्वा चक्र जो हवा में बना हुआ है वहां से परमात्मा हमारे साथ कोंटेक करते हैं जिसे हम बोलते हैं आत्म शाक्षातकार और हमारा पूरी तरह से इस जीवन से इस प्रित्वी से इस ब्रह्मांड के सारे सिष्टम से हम जो है बाहर निकल जाते हैं जीते जी हमारा इसमें मन नहीं लगता है हमारा इसे सारा सिष्टम समझ में आने लगता है सत्य क्या है वो समझ में आने लगता है इसको पूर्ण अवस्था कहते हैं पूर्ण मोक्ष की स्थिती कहते हैं और वहाँ पे जहाँ पे परमात्मा का निवास था उस निवास थान तक हम पहुंच सकते हैं और अपने जीवन को सफल कर सकते हैं फिर से हमारा पूर्ण जनम नहीं होता तो ये दसवे द्वार की कहानी थी जहां से हम आए हैं महीं पे पहुचने का प्रयास करते रहना है आपको इस वीडियो की जानकारी कैसी लगी किरपगर के कमेट करके बताएं जैशीर